नमस्कार आकाश्वानी से प्रसुत है समाचार प्रभात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा देश की प्रगती के लिए क्षेत्री आकांग्षाओं का पूरा होना जरूरी जन औशदी दिवस्क देश भर में आज मनाया जाएगा प्रधानमंत्री जन औशदी भंडारों के संचालकों और इस कारिक्रम के लाभार्टियों को संबोधित करेंगे ग्रीमंती राजनात सिंग आज लखनव में एक लाख करोड रुपे से अधिक की लागत की धाटागर्थ और विकास परियोजनाओं का उग्खाटन करेंगे उपराश्ट्रपती एमवंकया नाइडू ने कहा भारत दुनिया में सबसे तेज गती से बढ़ती हुई अर्फ्यवस्था बन गया है और देश में व्यापार को लेकर अब सकारात्मक और उत्सहापूर महौल है और महिला क्रिकेट में भारत और इंगलेंड के बीच दूसर 2020 मार्च आज गुवहाटी में समाचार प्रभात के साथ में प्रियांका अरोडा कधान्मदी नरेंद्र मोडी ने कहा है कि देश की प्रगती के लिए क्षेत्री आकांग्शाओं का पूरा होना जरूरी है और केंड्र की NDA सरकार क्षेत्री आकांग्शाओं को पूरा ध्यान रखती है कल शाम चिन्नई के बहरी इलाके वंडलूर के पास किलम बक्कम में तमिलाड में एंडिये के साज़दार दलों की विशार डैली को संबोधित करते हुए श्री मोधी ने कहा कि भारत विविदताओं का देश है और ग्रामस्तर तक के लोगों की आकांगशाओं पर ध्यान देन जरूरी है जन औशदे दिवस आज देश भर में मनाया जाएगा इस अक्सर पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी वीडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये 5000 जन औशदी भंडारों के संचालकों और इस कारिक्रम के लाभारतियों से बातचीत करेंगे देश के 652 जिलों में 5000 से अधिक प्रधान मंत्री भारतिय जन औशदी परियोशना केंद्र काम कर रहे हैं रसायन और उर्वरक राज्य मंत्री मंसुक मांडविया ने दिल्ली में संबादाताओं को बताया कि पिछले तीन वर्षों में जेनरिक औशदियों की बाजार में हिस्सेदारी में तीन गुना बढ़हत्री हुई है जो दो प्रतीशत से भढ़कर साथ प्रतीशत हो गई है श्री मांडविया ने कहा कि सरकार का लक्षे 2020 तक ब्लॉक स्तर पर जन और शदी केंद्र खूलने का है हमारी समबादाता ने बता है कि इन केंद्रों से प्रते दिन 10-15 लाख लाभारती आउशदियां खरीद रहे हैं। केंदर उपर कारिक्रम आयोजित किये जा रहे हैं। ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों को इस बारे में जाग रुकिया जा सके। सुपर्णा सेक्या की रिपोर्ट के साथ समाचार कक्ष से परहत नाज। ग्रीमंजी राजनाच सिंग आज लखनव में एक लाख करोड रुपे से अधिक की लागत की असी राश्ट्रिय राजमार्ग परियोशनाओं का उद्खाटन और शिलान्यास करेंगे। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्राले ने एक विग्यप्ती में कहा है कि शी सिंग नमामी गंगे कारिक्रम के अंतरगत एक हजार नौसब उनहत्तर करोड रुपे लागत की कई परियोशनाओं का वियोद्खाटन और शिलान्यास करेंगे। हमारे संबादाता ने बता है कि इस अफसर पर सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितन गटकरी और उत्तर प्रदेश के मुखे मंत्री योगी आधित्तेनाथ भी मौजूद रहेंगे। के निर्मार और चॉली करन की आधारशिला भी रखेंगे। इस मौक्टे पर राजनाथ सिंग मात्वा कांग्शी लखनओ कानपुरे प्रस्वे का शिलान्यास भी करेंगे। तुशील चेंद्रतिवारी आकाशोनी समचार लखनओ। ग्री मंजी राजनाथ सिंग ने कहा है कि सरकार केंद्रिय सशेस्ट्र पुलिस बलों के जवानों के जीवन स्तर और कारे परिस्थितियों में सुधार के लिए वचनबद्ध है। उन्होंने कलने दिल्ली में 5,283 आवासिय काईयों, 71 खैर आवासिय भवनों और 34 बैरकों के निर्माण की 28 परियोशनाओं का उत्खाटन किया। उप राश्ट्र पती एमवनकया नाईडू ने कहा है कि भारत विश्व की सबसे तेजी से विकसित हो रही अर्थ्वियवस्था बन चुका है और देश के व्यापार की व्यापक रचनात्मक संभाबना है। उन्होंने कहा कि वर्तमान सरकार के अंतरगत सुधार, कारे निश्पादन और कायकल्प के मंत्र के साथ देश एक बड़े परिवर्तन के दौर से गुजर रहा है। आर्थिक सुधारों और सामाजिक आर्थिक विकास में विश्वास रखते हैं। उन्होंने कहा कि भारत आतंकवाद का मखाबला करने में सक्षम है और पुल्वामा हमले के बाद पाकिस्ताम में बालकोट आतंकी शेवेर पर की गई हवाई का रवाई से ये और भी स्पष्ट हो जाता है। उन्होंने कहा कि आतंकवाद मानवता के लिए एक बड़ा खत्रा है। राष्ट्य जांच एजेंसी एनाये ने पंजाब के जिलंधर जिले के मक्सूदन ठाने में हुए धमाके के एक आरूपी को गिरफतार कर लिया है। सरकारी वक्तव्य में बताया गया है कि आरूपी की पहचान आमिर नजीर के रूप में की गई और उसे दक्षन कश्मीर के पुलवामा जिले के अवंतिपुरा क्शेतर से गिरफतार किया गया। अवंतिपुरा के दाचसारा गाउं के निवासी इस आरूपी को कल मुहाली में NIA की विशेश अदालत में पेश किया जाएगा। भारती अंतरिश अनसंधान संगठन इसरो के अध्यक्ष के सिवन ने कहा है कि चंद्रयान दो उनके संगठन का सरवाधिक चुनौति पून मिशन है। आकाश्वनी समाचार के साथ विशेश भेटवाता में उन्होंने कहा कि चंद्रयान 2 चंद्रमा के दक्षन धुरुब में उत्रेगा जहां अभी तक कोई अन्य देश नहीं गया है। श्री सिवन के साथ ये भेटवाता आज राच सहे 9 बजे आकाश्वनी के FM घोल चानल पर सुनी जा सकती है। श्री सार पच्छों की सुर्खियों के साथ हैं नवीन सकसेना। धन्यवाद प्रियंका। सेना की शौरिय का था। भारतिय वायुसेना द्वारा बाला कोट में पहुँचाए नुकसान के सबूत सरकार को सौपे जाने की खबर को जनसक्ता सहीत अधिकांशा अखबारों ने प्रमुखता दी है। बगौल दैनिक जागरन वाला कोट में निशाने पर गिरे 80% बम। हिंदुस्तान ने बताया है हमले की तस्वीरे जल्द सामने आएंगी। दैनिक भासकर ने लिखा है भारत और दुनिया भर के देशों के दबाव में पाकिस्तान हाफिस के संगठन जमात दावा के अस्पताल मदर्सा सील। राश्क्र सहरा के अनुसार पाकिस्तान अपने उच्चायुक्त को वापिस भारत भेजेगा। रक्षामंत्राले से चोरी हुए राफेल के दस्तावेज उच्चतन नयायले में राफेल विमान सौधी की सुनवाई के दौरान सरकार के इस बयान को दैनिक ट्रिब्यून सहित सभी अखवारों ने एहमित दी है। दैनिक भ भूमी विवाद मामले की सुनवाई में मध्यस्ता पर उच्चतन नयायले का फैसला सुरक्षित रखने की ख़बर को देश बंदू सहित कई अखवार ओड़े दिया है। तैनिक जागरण ने लिखा है नयायले ने मध्यस्तों के नाम मांगे। दिल्ली में नियमित कर्मियों के कल्यान कोश में दान किये। उपराश्ट्रपती एमवेंकया नाइडू ने कहा है कि भारत दुनिया में सबसे तेज गती से बढ़ती हुई अर्प्यवस्ता बन गया है। और महिला क्रिकेट में भारत और इंगलेंड के बीच दूसरा 2020 मार्च आज गुवाहाटी में खेला जाएगा। इसके साथी समा प्रभात का यंग समाप्थ हुआ नमस्कार।